नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका uniqueonlineguru चैनल में। जैसा कि मित्रों जानते हैं कि हमने देखा है इसके पहले वीडियोस में इफ़ को देखा है, IF,ELSE को देखा है। इफ़ जो हमारी कंडीशन होती है उसका ऑप्शन हम लोग एल्स को रखते हैं और एक ऑप्शन उसमें और होता है जिसका नाम है ELIF। क्या नाम है जिसको दोस्तों? ELIF। तो आज हम लोग दोस्तों उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। बस आप लोग आखिरी तक वीडियो को देखते रहिएगा। मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने IDLE को। हमने यहाँ पे एक पेज को ओपन किया, ठीक है, और पेज ओपन करने के बाद हम क्या करते हैं, एक प्रोग्राम को, छोटा सा प्रोग्राम है, बहुत ही इजी प्रोग्राम, हम लोग थोड़ा सा इसको टाइप करते हैं। हमने क्या दिया, A is equal to thirty three दिया। फिर क्या कर दिया भाई, चलो बी इज इक्वल टू एक प्रोग्राम और देते हैं, तो हमने यहाँ पे टू नहीं ट्वेंटी टू हंड्रेड दे दिया, ठीक है। चलो इस प्रोग्राम को हमने दे दिया, आप लोगों को दिख रहा होगा। फिर हमने क्या किया, यहाँ से आ, मैंने इफ़ कंडीशन को दिया, इफ़ कंडीशन यहाँ पे दिया और फिर दिया B is greater than A. क्या दिया, B is greater than A then print. ये सारी चीज़ें तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, इसमें हमें बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। थोड़ी सी मुझे शर्म भी महसूस हो रही है, लेकिन फिर भी इस बात को मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। ग्रेटर देन ए ये हमने टाइप कर दिया। तो ये हमारा कौन सा स्टेटमेंट है, ये इफ़ है। अब इसके बाद मैंने दूसरा आप लोगों को बताया था एल्स, आप लोगों को याद होगा, तो हम एल्स को भी दे देते हैं। चलो एल्स को भी दे देते हैं। तो हमने एल्स बताया क्या, print, print this is correct, या फिर हम लोग कुछ भी लिख सकते हैं। यहाँ पे तो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, कुछ भी इसमें हम लोग कुछ भी लिख सकते हैं। तो देखिए हम लोग क्या लिख रहे हैं, इसमें हम लोग लिख देते हैं दिस इज करेक्ट, ठीक है, हमने लिख दिया। अब हम लोग जब इसको रन कराएंगे, हम लोग जब इसको रन कराएंगे तो देखते हैं कैसे रन करता। हमने सेव कर दिया, हमने रन किया इसको, ठीक है। अब देखिए ये क्या दे रहा है, B is greater than A. ये B is greater than A क्यों दे रहा है, क्योंकि ये हमारा जो इफ़ कंडीशन है ये हमारा सही है। बात समझ में आई, ये हमारी कंडीशन क्या है, ये कंडीशन हमारी सही है। लेकिन अगर हम यहाँ पे ग्रेटर देन की जगह अगर लेस देन कर दें तब हमारा क्या आएगा कंडीशन, आप लोग देखिए हमारा क्या आ रहा है, दिस इज करेक्ट, क्योंकि हमारा एल्स ऑप्शन ही आ रहा है दोस्तों। बात समझ में आई। इस तरीके से ये हमारी कंडीशन रॉन्ग है। लेकिन अगर हम लोग कर देते हैं, यहाँ पे क्या कर देते हैं, यहाँ पे भी ए की बजाय हम लोग अगर 200 कर दें, क्या कर दें, ए की बजाय 200 कर दें, तब हमारा कंडीशन क्या आएगा, तब हमारा क्या आएगा, देखो दिस इज़ करेक्ट आ रहा है, एल्स ऑप्शन ही हमारा आ रहा है दोस्तों, आ रहा है ना। तो हम लोग एक ऑप्शन को और इसमें देख लेते हैं कि एक ऑप्शन जैसे मैंने एल्स को देखा, तो अब हम एक ऑप्शन इसमें और आता है जिसका नाम है दोस्तों ELIF. क्या नाम है? जिसका नाम है ELIF. तो ELIF कंडीशन को भी हम लोग देख लेते हैं एक बार। ELIF कंडीशन में क्या होता है, हमने क्या किया, मान लो और यहाँ पे दिया A is equal to is equal to B दे दिया। क्या दे दिया? A is equal to is equal to B, फिर इंडेंटेशन देंगे, फिर हम लोग क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे बोथ आर सेम भी तो लिख सकते हैं ना, चलो लिख देते हैं बोथ आर सेम. हमने यहाँ पे लिख दिया, हमने यहाँ पे क्या लिखा, बोथ आर सेम लिखा, फिर हमने यहाँ पे दे दिया। अब देखो आ, हमारे पास एक इफ कंडीशन है, फिर ये भी ऑप्शनल है और ये भी ऑप्शनल है। अगर ये कंडीशन सही हो जाएगा तो इससे कोई रिलेशन नहीं होगा, इनसे भी कोई रिलेशन नहीं होगा। ये कंडीशन सही होगा तो भी इनसे और कोई रिलेशन नहीं होगा। तो सबसे पहले क्या चेक करता है कि हमारा line wise channel wise check करता जाता है और कुछ नहीं मिलता है तो वो एल्स को प्रिंट कर देता है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया कि देखिए हमने इफ कंडीशन यहाँ ऊपर दी है तो ये हमारी कंडीशन रॉन्ग है, और हमने सेकंड ऑप्शन क्या दिया, ELIF को दिया है। तो दोस्तों आप लोगों को दिख रहा है कि A is equal to two hundred, B is equal to two hundred, तो हमारा ELIF कंडीशन सही होना चाहिए और एल्स को तब वो जाएगा ही नहीं, जब हमारा ELIF ही रिजल्ट दे देगा तो एल्स के पास वो जाएगा ही नहीं। तो इस तरीके से क्या होगा, इसका आंसर ELIF का आना चाहिए। हम लोग इसको कंट्रोल सेव करके रन कराते हैं। देखिए आप लोगों को दिख रहा होगा कि यहाँ पे क्या आ रहा है, बोथ आर सेम आ रहा है ना, क्योंकि हमने क्या किया है कि जब हमने यहाँ पे किया है तो आप लोगों को साइड में दिख रहा होगा कि ELIF क्या है हमारा, elif A is equal to is equal to B है, तो प्रिंट बोथ आर सेम, तो हमारा रिप्लाई आ गया क्या, बोथ आर सेम आ गया। तो इस तरीके से क्या करते हैं हम इस प्रोग्राम को रन करा सकते हैं दोस्तों। एक प्रोग्राम हम लोग और छोटा सा देख लेते हैं, इसमें क्या देख लेते हैं, A is equal to fifty देख सकते हैं, ठीक है। फिर हमने क्या किया, इफ हमने दे दिया, और इफ देने के बाद हमने क्या किया, चलो भाई X sorry X is equal to is equal to twenty, क्या दे दिया, ट्वेंटी दे दिया, ट्वेंटी दे दिया, चलो। और फिर हम लोग इंडेंटेशन दे करके क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देंगे प्रिंट, सॉरी यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, प्रिंट, और प्रिंट लिखने के बाद हम लोग क्या लिखेंगे, आ, कुछ भी लिख सकते हैं, आप लोगों को पता है। हम लोग लिखते हैं वैल्यू, यहाँ पे हम लोग लिखते हैं value of variable is is a twenty. क्या लिखते हैं हम लोग, value of variable is a twenty. हम लोग लिख करके लॉक कर देते हैं इसको। चलो अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे ELIF को दे देते हैं। मैंने ELIF बता दिया है ऑलरेडी आपको क्या होता है। फिर हमने क्या किया, ब्रैकेट्स दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, उसका कोई इशू नहीं होता है बहुत बड़ा। फिर हमने क्या किया, यहाँ पे थर्टी कर दिया। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपने इंडेंटेशन को दे करके यहाँ पे भी कुछ स्टेटमेंट हम लोग लिख देते हैं।
स्टेटमेंट हम लोग कुछ भी लिख सकते हैं, आप लोगों को पता है ये बात। जैसे हमने क्या लिख दिया, वैल्यू ऑफ, सॉरी ये थोड़ा सा कर्सर इधर उधर चला जाता है कभी कभी, कोई बात नहीं है। Value of variable is thirty, चलो हम लोग ये देते हैं, तो ये थर्टी के बराबर है कि नहीं है ये चीज़ भी चेक करेगा, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग क्या लिखते हैं भाई, एल्स, ये तो हमारा लास्ट ऑप्शन है, ये आप लोगों को पता है बहुत अच्छे से। और यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं भाई, प्रिंट लिखेंगे, फिर हमने क्या किया, ब्रैकेट्स दिया, फिर हमने डबल कोट्स दिए, फिर हम लोग क्या लिख देते हैं, value of variable is greater than forty. चलो हमने यहाँ पे लिख दिया और हम सेव करके इसको रन कराते हैं। देखिए आ, ये थोड़ी सी मिस्टेक्स दे रहा है। क्यों मिस्टेक्स दे रहा है? क्योंकि ये यहाँ पे ए की बजाय एक्स की बजाय ए हो गया था तो वह प्रॉब्लम आ रही थी। अब देखिए क्या दे रहा है, value of variable is greater than forty. ये ऑप्शन क्यों दे रहा है, आप लोग ध्यान से देखिए इस बात को। यहाँ दिया हुआ if x is equal to is equal to twenty, तो ये गड़बड़ है भाई, बराबर तो है नहीं। थर्टी है, ये भी गड़बड़ है, ये भी बराबर नहीं है, तो क्या करेगा, ये इल्स को प्रिंट कर देगा। तो इस तरीके से हमने क्या सीखा दोस्तों, एल्स इफ के बारे में। देखिए एरर आना जरूरी है, अगर एरर नहीं आएगा तो आपको मिस्टेक्स नहीं पता चलेगा, क्योंकि जानते हैं जब आ, कोई भी प्रोग्राम रन होता है तो उसमें एरर का भी पता होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर हमें एरर का नहीं पता, कहते हैं ना कि लाइफ में अगर कोई सक्सेस व्यक्ति से जा करके पूछो तो सबसे पहले वो अपने सक्सेस का सूत्र तो बताएगा ही, लेकिन किस कारण से वो डिसक्सेस हुआ, किस कारण से वो सक्सेस नहीं हुआ, ये चीज़ भी आपको बताएगा दोस्तों। तो ये एरर आना बहुत ज़रूरी, एरर आप लोगों को आना चाहिए, तभी आप लोगों को उसके सोल्यूशंस और प्रॉब्लम्स का पता चलता है दोस्तों। तो अगर ये वीडियो पसंद आए हो तो बिल्कुल आप लोग एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, और हाँ अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाएं कि भाई हमारी लाइव क्लास चल रही है रात को दस बजे और दिन में नौ बजे से। दोस्तों एक बार आप लोग ज्वाइन जरूर करो। इस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।